क्या आपने अपने एसडी कार्ड से फ़ोटोज़ एंड वीडियोस को डिलीट कर दिया है और आप उसे वापस से रिकवर करना चाहते हो? दोस्तों स्वागत है आप लोग का आज के एक नए वीडियो में। जैसा कि आपने सुना, मैंने बोला कि अगर आप अपने फ़ोन से एसडी कार्ड से किसी भी फ़ोटोज़ वीडियोस को डिलीट कर देते हो और उसे वापस से रिकवर करना चाहते हो, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने फ़ोन में जो भी फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ को डिलीट करते हो, चाहे आप अपने एसडी कार्ड से डिलीट करें या फिर अपने फ़ोन के स्टोरेज से डिलीट करें, उसे आसानी से रिकवर कर लोगे, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के। कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आपके फ़ोन में ही ऐसा एप्लीकेशन है या फिर सेटिंग्स बोल लीजिए जिससे कि आप इसे रिकवर कर पाओगे, अपने फ़ोटोज़ एंड वीडियोस को रिकवर कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा। चलिए आपको बता दें कि आपको क्या करना है और किस तरह से करना है। तो गाइस सबसे पहले तो आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन आपको फाइंड करना होगा। हर एक फ़ोन में आपको इस तरह के एप्लीकेशन देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि आप हमारे फ़ोन के डिस्प्ले पर देख सकते हो, गूगल का जो एक फाइल करके एप्लीकेशन आता है वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में होगा। आप चेक कर लीजिएगा, इस तरह का एप्लीकेशन आपके फ़ोन में होगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये सेटिंग से ही आपके फ़ोन में पहले से इस सिस्टम से ही होता है, तो ये आपके फ़ोन में होगा। आप इसे चेक कर लीजिए कहाँ पर आपके फ़ोन में दिया गया है, वहाँ से इसे ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। अब वैसे यहीं पर आप अपने फ़ोटोज़ एंड वीडियोस को रिकवर कर पाओगे, यहीं से आपको रिकवर करना है। उसके लिए यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिलते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर आपको वीडियोस का एक सेक्शन मिलता है, इमेज एंड डाउनलोड, बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, सारे चीज़ यहाँ पर देखने के लिए। जिसमें से फ़िलहाल मैं अपने फ़ोन से एक वीडियो को डिलीट करने वाला हूँ और आपको रिकवर करके दिखाऊंगा। यहाँ पर देख सकते हो मेरे फ़ोन में जितने भी वीडियो है यहाँ पर शो कर रहे हैं, जिसमें से मैं यहाँ पर एक वीडियो को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक करके इसे डिलीट कर देता हूँ। अभी मैंने इसे डिलीट कर दिया और अब मैं इसे वापस से रिकवर करूँगा आपके सामने ही। तो गाइस यहाँ पर अगर एसडी कार्ड से आपने डिलीट किया है या फिर अपने फ़ोन के स्टोरेज से डिलीट किया गया है, कोई भी मैटर नहीं करता है। यहाँ पर आप किसी भी फ़ोन के स्टोरेज या एसडी कार्ड से डिलीट करें, आप इसे बड़ी आसानी से रिकवर कर पाओगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को ओपन करना है और जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइन मिलेगा, देख लीजिए यहाँ पर। इस थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ट्रेस, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। ट्रेस वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा इंटरनल स्टोरेज पर पहले से यहाँ पर सेलेक्ट होगा। अभी आपने अपने फ़ोन के जो स्टोरेज है उससे जितने भी फ़ोटोज़ एंड वीडियोस को डिलीट किए होंगे यहाँ पर सारे वीडियोस एंड फ़ोटोज़ शो कर जाएंगे जिसको भी आपने डिलीट किए होंगे। और यहाँ से आप टिक मार्क करके इसे यहाँ से रीस्टोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये सारे यहाँ से रीस्टोर हो जाएंगे, आपके फ़ोन के मेमोरी में आ जाएंगे। अगर आपने एसडी कार्ड से डिलीट किया है तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा होगा अदर स्टोरेज। यहाँ पर जो अदर स्टोरेज है यहाँ पर आप क्लिक कीजिए, यहाँ पर आपका एसडी कार्ड भी लिखा हुआ आ सकता है। अगर अदर स्टोरेज आ रहा है तो समझिए आपका एसडी कार्ड ही आ रहा है। एसडी कार्ड का ऑप्शन यहाँ पर ऐसे शो कर रहा है अदर स्टोरेज वाले ऑप्शन पर। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपने जितने भी फोटोज़ एंड वीडियोस को एसडी कार्ड से डिलीट किए होंगे यहाँ पर आपको शो कर जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर इसी तरह से टिक मार्क पर क्लिक करना है और यहाँ पर रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
और यहाँ से आपका जो वन फाइल है यहाँ पर रजिस्टर हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो यहाँ से हट चुका है क्योंकि हमारे फ़ोन के जो मेमोरी है वहाँ पर आ चुका होगा। तो यहाँ से चलते हैं बैक और यहाँ पर वीडियोज़ वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो ये जो फाइल अभी हमारे फ़ोन में डिलीट था यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर आ चुका है जैसे ही हमने रजिस्टर पर क्लिक किया। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में डिलीट फोटोज़ एंड वीडियोज़ को रजिस्टर कर सकते हो बड़ी आसानी से। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं हुए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।